इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते ह यानि कि पुराने दर्द के इलाज में किया जाता है। यह दर्द और इससे जुड़े लक्षनों जैसे मूड में बदलाव, नींद की समस्या और ठकान को कम करता है। ऐसा माना जाता है कि यह क्षतिग्रस्त नसों और मस्तिश के माध्यम से यात्रा करने वाले दर्द संकेतों में हस्तक्षिप करके काम करता है। इसमें पोशक तत्वों की खुराग भी शामिल है जो तंत्रिका चालन में सुधार के लिए आवश्यक हैं। दुजेला M20 कैपसूल डॉक्टर नियमित रूप से आपके शारीरिक और सामाजिक कामकाज और जीवन की समग्र गुनवत्ता में सुधार करेगा। इसे काम करने में कुछ हफ़ते लगते हैं। इसलिए आपको इसे नियमित रूप से लेने की जरूरत है। भले ही आपको लगे कि यह कोई अच्छा काम नहीं कर रहा है। एक बार आपके लक्षन चले जाने के बाद भी आपको तब तक दवा लेते रहना चाहिए जब तक कि आपका डॉक्टर आपको रुखने की सलाह न दे। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुचले या तोड़े नहीं। ड्यूजिला M-20 कैप्सूल डॉक्टर भुजन के साथ या बिना भुजन की ये इसे लिया जा सकता है। लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए। डूजिला M-20 कैप्सूल डॉक्टर दो दवाओं का एक मिश्रेन है डुलॉक्सिताइन और मिथाइल कोबालामिन डूलॉक्सितीन एक सेरोटॉनिन नॉपेनिफरिन रीपटैक इनिबिटर यानि की SNRI है जो मस्तिष्क में दर्द संकेतों की गती को रोकने वाले रासायनिक दूतों यानि की सेरोटॉनिन और नॉरेड्रिना लाइन के स्तर को बढ़ा कर काम करता है मिथाइल कोबालामिन विटमिन बी का एक रूप है जो माइलिन के उत्पादन में मदद करता है एक पदार्ज जो तंतरिका तंतुओं की रक्षा करता है और क्शतिग्रस्ट तंतरिका कोशिकाओं को फिर से जीवन्त करता है साथ में वे नियूरोपेथिक दर्द यानि की क्षतिग्रस्त नसों से दर्द से राहत देते हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन ओन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद